कि मेरी जिम्मेदारी और अधीद बढ़ जाती है आज भी मेरे मन में यही भाव है मैं अपनी माताओं बहनों बेटियों के सामने मैं अपनी युवा साथ्यों के सामने मैं अपने किसान भाई बहनों के सामने उन्होंने जो मिरने जो बड़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नतमस्तक हूँ इस चुनाओं में बेश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिश हुई लेकिन मैं लगातार कह रहा था कि मेरे लिए देश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ती हमारी युवा शक्ती हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही बेश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबी सी साथी इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साथी इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनावों में इन चारों जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड मैप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वंचित के मन में भावना है कि चुनावों वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है यह चुनावों हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बैन यह सोच कर खुच है कि उसने जीसे वोड दिया वो विजय उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोट मेरे विजय का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विख्सित राष्ट देखना चाहता है साथियों मैं आज विशेश रुप से देश की नारी शक्ति का अभिनंदन करूंगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुझावों में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का पर्चम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कवच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुक्सान नहीं पहुचा सकते हैं आज नारी शक्ति वन्नन अधिनियम ने देश की माताओ बेहनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नहीं बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा नारी सम्मान नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्षों में भाजपाने उन्तक, टॉइलेट, बिजली, गैस, नल से जल, बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुंचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजेपी घर परिवार में, समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढ़ाने के लिए उन्हें रोजगार, स्वरोजगार के नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास, बीजेपी के विकास मॉडेल का एक महत्वक पूर्ण स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओं ने, बहनों बेटियों ने एक प्रकार से भाजप का के विजेगी, पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपुर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्नता से देश की हर बहन, बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजेपी ने किये हैं, वो शत्त प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये, ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों, चुदाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की हैं देश का युवा शिर्फ पर सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युवाओं के खिलाब काम किया हैं, वो सरकारे सत्ता से बहार हुई है चाहे राजस्तान हो, 36 गड़ हो, या तेलंग ना हो ये सारी सरकारे पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम यह हुआ, कि इन तीनों ही राज्यों में, सत्ता में बैटे दल, अब सरकार से बहार है आज, देश के युवा में, ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है, कि बीजेपी ही, उसकी आकांग शायद समझती है, उसके लिए काम करती है बेश का युवा ये जानता है, कि बीजेपी की सरकार, युवा हितेशी होती है युवाओं के लिए, नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों, आज देश का आदिवासी समाज में, अब खुल कर, अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है, जो कॉंग्रेस की नीतियों की बज़ह से, साथ दसक तक, पीछे रहा जिसे आउसर नहीं दिये गए, इनकी जनसेंग के आज, दस करोड के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव पर्रामा बे भी ये देखा है जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने एमपी चत्तिसगर और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांग्षी है और उन्हें बरोसा है कि इस आकांग्षा को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनों मैं आज हर राज्य के भाजपा कार करताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसमसा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुन्निय है डबल इंजिन सरकार का मैसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुंचाया इसी का परणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्टिय देख्शन नड़ा जी जिस प्रकार अपनी नीती रहा है